Subscribe करें हमारे चैनल को Asan Zindagi और इस बेल आइकन को प्रेस करें इसी तरह के और वीडियोस प्राप्त करने के लिए।
नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi किसी एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी मंगल पूजा विधि, दान विधि और व्रत विधि। तो जो मंगले हैं, सबसे पहले भूमि को गोबर से लीप लें। मंगलवार के दिन मैं आपको वैसे तो पूजा करके बताती हूँ, पर जब मैं आपको समझा रही हूँ तो आप ये जाने कि मैं आपके साथ में हूँ, आपको बता रही हूँ और आप पूजा कर रहे हैं। Asan Zindagi में सर्च करके देख लें, कई पूजा ऐसी ही मैं बताई हूँ। तो भूमि को गाय के गोबर से लीप लें। लीपने के बाद लाल चावल से अष्टदल कमल बनाएं। तांबे के लोटा में जल भर के, जैसे मैं कलश स्थापना बताई हूँ, जल भर के उसके ऊपर तांबे की ही कटोरी में तांबे का ही मंगल यंत्र स्थापित करें और उनको लाल वस्त्र ओढ़ाएं। बहुत हमारी माताएं बहनें बहुत दिनों से मंगल की पूजा मांग रही हैं, तो मैं उनके लिए ये एपिसोड तैयार करी हूँ। आप हमको अपने साथ में सोचें कि मैं आपके साथ में हूँ, आपको बता रही हूँ पूजा करना। तो मंगल जी का पूजा इसी प्रकार से होता है, जैसे सभी पूजा मैं आपको दिखाती हूँ। मंगल के पूजा में सारे जो बर्तन रहेंगे वो तांबे के रहेंगे, उसमें लोहे वगैरह के बर्तन नहीं रहेंगे। तो आप कुश घास से मंगल भगवान को स्नान कराएं। स्नान कराने के बाद लाल रक्त चंदन आप भगवान को यंत्र में चढ़ाएं और लाल अड़हुल का फूल, गुड़हल का जो देवी फूल होता है, फूल चढ़ाएं, लाल अक्षत चढ़ाएं और भगवान जी का विधिवत पूजा करें। 21 लड्डू जो कि दुकान का नहीं होना चाहिए, घर में 21 लड्डू बनाएं जो कि बेसन और देसी खांड की होनी चाहिए, उसमें चीनी नहीं होनी चाहिए। शुद्ध घी से बेसन को भूंजें। ये पूजा मैं मतलब स्थापना उद्यापन का भी बता रही हूँ, चाहे तो आप हर मंगलवार को भी कर सकते हैं, काफी मंगल शांति मिलती है। तो 21 लड्डू बेसन का खांड का बनाएं, वैसे गेहूं का भी बना सकती हैं लड्डू। 21 लड्डुओं का भोग लगा के ब्राह्मण को दान दे दें इस लड्डुओं को। और हलवा भी भगवान को चढ़ा सकती हैं, हलवे का भी भोग लगाया जा सकता है। भगवान श्री मंगल जी का जो व्रत कथा है उनको पढ़ें। लाल चंदन की माला से मंगल जो मंत्र है, ओम भौम भौमाय नमः, ओम अंग अंगारकाय नमः, ये भगवान के पुस्तक में है, आप इनको ले लें। और लाल चंदन का जो माला होता है या लाल मोती का माला भी आप भगवान के उसमें जप कर सकते हैं। आप लाल वस्त्र पहने, लाल ऊनी आसन को बिछा के बैठें और लाल चंदन लगा के आप पूजा करें, विधिवत पाठ करें भगवान जी का।
और मंगल जी के आराध्य श्री बजरंग बली जी हैं। बजरंग बली जी का पूजन करने से, वैसे कि मैं आपको बता रही हूँ, पहले टाइम आप भगवान श्री मंगल जी का पूजा करें और दूसरे टाइम आप भगवान श्री बजरंग बली जी का, बजरंग बाण, भगवान जी की आरती, चालीसा, ये सब आप पढ़ें और भगवान जी के पास भी देसी घी का दिया जलाएं। तो ये जो मंगल का मैं पूजन बता रही हूँ, ये काफी बहुत ही मंगल शांति करते हैं। तो आप ऐसा पूजा करें और पूजन के बाद नमक आप न खाएं। व्रत में एक टाइम यानी सूर्य ढलने से पहले एक टाइम आप मीठा भोजन करें। जो जातक मंगला है वो पूरी मंसूर को ले ले। मंगलवार के दिन आप लाल बिछौने पर लेटें। जैसे कि हर व्रत में बताती हूँ कि जो रोज का बिस्तर होता है, गद्दा रजाई वगैरह, उन पर नहीं लेट के आप अलग से कंबल वगैरह ले लें, एक कंबल मोड़ के तकिया लगा लें, शुद्ध बिस्तर में तखत वगैरह पर लेटें। और वो मंसूर आप ले लें दो मुट्ठी, लाल कपड़े में उसको इस तरह से बांधें कि आप अपने सिर के नीचे मंगलवार के दिन रख के सो जाएं। सुबह उठ के यानी बुधवार के दिन सुबह उठ के उस मंसूर में थोड़ा सा गुड़ मिला के लाल बैल को बिना किसी के दिखाए, लाल बैल को यानी किसी को बताना नहीं चाहिए, सब टोटका है तो किसी को बताना नहीं चाहिए, जातक खुद ही इसको अकेले में करे। लाल बैल को खिलाएं। ये मंगल का व्रत 48 मंगलवार तक करना चाहिए, साल भर का कर लें तो भी अच्छा है। 48 मंगलवार तक का ये व्रत किया जाता है विधिवत। अगर स्त्रियां, माताएं, बहनें अशुद्ध हो जाती हैं व्रत के दौरान तो आप व्रत कदापि न छोड़ें, पूजा न करें, व्रत आप जारी रखें। व्रत के उद्यापन में मैं आपको व्रत का उद्यापन बता रही हूँ। व्रत के उद्यापन में कम से कम 21 बालकों को, क्योंकि मंगल जी बालक स्वरूप हैं, माँ धरती के पुत्र हैं। अवंतिकापुरी में भगवान जी का धरती से अवतरण हुआ था। उज्जैन में अवंतिकापुरी है, वहीं पर मंगल देव प्रकट हुए थे और मंगल शांति भी वहां पर होती है अवंतिकापुरी में, उज्जैन में। तो जब आपको मैं मंगल पूजा बता रही हूँ, मंगल उद्यापन बता रही हूँ, और 21 बालकों को बुलाएं, उनको लाल आसन पर बैठाएं और उनको लाल गमछा जो ओढ़ते हैं भाई लोग, लाल गमछा उड़ा के लाल तिलक लगाएं, लाल चंदन का या केसर का किसी का भी आप तिलक बना के उन बालकों को, बालक यानी किशोर अवस्था यानी कि 15 साल तक के बच्चों को आप बुलाएं, वो मंगल के साक्षात रूप माने जाते हैं। उनको तिलक लगाएं, लाल गमछा उड़ा दें, लाल आसन पर बैठा दें और उनको भोजन दें। पूड़ी, हलवा, और जो भी आप सब्जी वगैरह भी उनको खिला सकती हैं, लेकिन जब आप भोजन परोसें तो पहले उनको मीठा भोजन करने के लिए बोलें, यानी कि उनको पहले मीठा दे दें और बोलें कि इसको खा लें, उसके बाद आप नमकीन सब्जी वगैरह परोसें। और उन सभी बालकों को दान में घी, यानी कि छोटी-छोटी डिब्बियां मंगा लें, तो आप उसमें गाय का घी और कुछ गेहूं एक तांबे के पात्र में, वो लोटा हो या कटोरी हो, उसमें भर के उन बच्चों के हाथ में और कुछ पैसे दें और सभी बालकों के हाथ में लाल सूत्र बांधें और उनको प्रणाम भी करें उद्यापन के समय। और मैं पूजा की कुछ विधि आपको और बता दे रही हूँ। जब आप मंगल का पूजन करें तो भात बना लें, यानी चावल को उबाल के उसको बना लें भात, और फिर उसका पिंड बनाएं। पिंड जैसे कि शिवलिंग वगैरह होता है तो उसका पिंड बनाएं और पिंड बनाने के बाद उस पिंड को मंगल देव मान के शहद से स्नान कराएं मंगल देव को, और लाल तिलक, अड़हुल का फूल, साक्षात मंगल हैं, उनका पूजन करें। ऐसा ही पूजन उज्जैन में होता है मंगल शांति के लिए। उनका पूजन करें और उनको लाल वस्त्र ओढ़ा के जो भी कथा है, आरती है करें। और उस पिंड को दूसरे दिन, यानी उनको पूरे दिन मंगल को सुरक्षित रखना है, दूसरे दिन लाल बैल को खिला दें। ये हर मंगलवार को करने से मंगल दोष बिल्कुल ही खत्म हो जाता है। ऐसा करना चाहिए। मंगल जी का जो वाहन है वो भेड़ा है, भेड़, भेड़ पर मंगलदेव सवार होते हैं। रक्त वर्ण यानी लाल रंग के हैं मंगलदेव, लाल ही वस्त्र पहनते हैं और भगवान जी लाल चंदन लगा के, जो कि ग्रह रूप है, लाल चंदन लगा के ही भगवान जी हमेशा सुशोभित रहते हैं। जैसे आपको दान करना है, जो मंगल का व्रत करेंगी 48 मंगलवार तक, तो बीच बीच में या पूरा जब उद्यापन करें तो आप मंगल जी का दान भी करें। तो जो मैं 21 बच्चों को बताई हूँ, ये दान तो है ही। आपके यहाँ पुरोहित अगर जो पूजा कराएंगे उनके लिए भी लाल रंग का धोती, कुर्ता, गमछा, गंजी, नीचे का जो कपड़ा होता है पहनने का, वो सब लाल ही देंगे। और उपरोहित को विशेष दान देना चाहिए, जैसे कि 10-5 किलो गेहूं, मतलब थोड़ा ज़्यादा करके, और कुछ वस्त्र, घी, शुद्ध घी 1 किलो लगभग, गुड़, ये सब चीज़ों का, मूंगा वगैरह, ये सब चीज़ों का दान उपरोहित को भी करना चाहिए। और मैं उन भाई बहनों को बताना चाहूँगी कि जिनके मंगल इन 5 स्थानों में नहीं हैं, वो अगर मंगल की वस्तुओं को दान करते हैं तो उनके अच्छे मंगल नाराज हो जाएंगे, यानी कि उनसे दूर हो जाएंगे। उनको दान नहीं करना चाहिए। जो लोग मंगले हैं उनको इन चीज़ों का दान करना चाहिए, जैसे रेवड़ियाँ हुई, बतासे हुए, इन सब को अगर कहीं आपके आसपास चलता हुआ जल है तो उसमें ज़रूर बहाएं। इससे मंगल दोष काफ़ी दूर होता है और शांत होता है। जब भी आप मंगल पूजन करें, जैसे मैं आपको बताई हूँ 21 बच्चों को मैं बोली हूँ, तो आप 21 नहीं बुला सकें तो 10, 8 या 5 बच्चों को भी बुला के और विधिवत ये सब चीज़ों को दान दे सकती हैं। मंगल का जब भी आप उद्यापन करें तो मीठा पान, मंगल से संबंधित है ये, मीठा पान भी जरूर बच्चों को दें, पुरोहित को दें। छुहारे का भी आप दान करें जो कि मंगल से संबंधित है। सौंफ, सौंफ भी मंगल से संबंधित है। देसी खांड, सौंफ, छुहारे, लाल मिर्च, ये सब मंगल से संबंधित वस्तुएं हैं, इनका दान जरूर करें। चाहे तो हर मंगलवार को या उद्यापन के दिन ही आप इनको दान जरूर करें। जो मैं विधि बता रही हूँ वो लड़का हो या लड़की, स्त्री हो या पुरुष, सामान्य सा उसको यही पूजा, ऐसा ही दान करना है। आपको इसी प्रकार से पूजा और दान करना है। और आंगन हो या छत हो, बालकनी हो, खुले में ग्रहों की पूजा करें तो ज़्यादा फायदेमंद होता है। जो जातक मंगले हैं और मंगल व्रत धारण कर रहे हैं या पहले से भी कर रहे हैं, तो मंगलवार के दिन आंवले का रस, जैसे कि अभी ठंड है, आंवला मिलता है तो आंवला ले लें, उसमें से उसको पीस के रस निकाल के अपने पूरे शरीर में और बालों में भी लगा के, अगर स्त्री हैं, जैसा कि मैं बताती हूँ स्त्रियों को मंगलवार को बाल वगैरह नहीं धोना चाहिए, तब भी कोई बात नहीं, आप थोड़ा सा हथेली में रस को लगा के अपने सिर पर स्पर्श करके थोड़ा सा पानी भी स्पर्श करें, इससे मंगल दोष खत्म होता है। बाकी चेहरे में, हाथ में, पाँव में, पूरे शरीर में आप आंवले का जूस लगा के स्नान करें। अगर आंवले का जूस नहीं मिलता है तो आंवले का चूर्ण मंगा लें, उसको भिगो के हाथ मुंह पूरे शरीर में लगा के फिर स्नान करें। और उसे जब आप मंगल का उद्यापन करें तो जहाँ हवन करेंगे, जैसे कि आप जितना मंगल का जप, हर मंगलवार को आप माला जप कर लें और उसके बाद जब उद्यापन करें तो दशांश हवन भी कराते हैं, जितना आप माला जपे रहें तो आप दशांश हवन कराएं। तो मंगल का जो वेदी होता है, जहाँ हवन होता है, वो तिकोना बनाते हैं ईंटे से, वो पुरोहित से पूछ लेंगे तो आपको बता देंगे, आप बना लें। और नहीं हो पाए तो तांबे का आता है, आप वही ले सकते हैं। और खैर की लकड़ी, खैर जो होता है उसकी लकड़ी आप मंगा लें, बाजार से उपलब्ध है, बाजार में आपको मिल जाएगा। उसी की लकड़ी से मंगल का हवन होता है, लाल लकड़ी होती है तो उसी से हवन होता है। और Asan Zindagi में हवन सामग्री मैं बना के बताई हूँ, वैसा ही हवन सामग्री से आप हवन करें। और 21 पूड़ी और 21 बतासे का भी या हलवा थोड़ा थोड़ा रख के उसका भी हवन करें और 21 चम्मच खीर का भी हवन करें। मैं आपको विधिवत मंगल पूजन व्रत उद्यापन दान और विधि बता रही हूँ। तो आप जब पूर्ण आहुति हो जाए, पूरा मंगल का व्रत पूरा हो जाए, तो इस विधि से हवन करके 21, 10, 8 या 5 बालकों को, जो कि किशोरावस्था के बालक होने चाहिए, 15 साल के नीचे वाले बच्चों को आप खिलाएं और दान दें। जो जातक लड़की या लड़का का विवाह नहीं हो रहा है उनका विवाह हो जाता है मंगल शांति से। और जिनका विवाह हो चुका है बाद में पता लगा कि वो मंगले हैं, वो भी इस प्रयोग को करके अपने मंगल को खुश कर सकते हैं। तो मैं आपको विधिवत मंगल पूजन बताई हूँ, पाठ जरूर करें मंगल जी का। और जो माताएं बहनें हमारे भाई लोग जो ज़्यादा व्यस्त हैं, इतना विधिवत पूजा नहीं कर पाते हैं, तो उनके लिए मैं बताना चाहूँगी कि ये जो मैं पूजा मंगल जी का बताई हूँ कि भूमि को गोबर से लीप के अष्टदल कमल बनाएं, उस पर कलश रख के यंत्र रख के पूजन करें, या भात से पिंड बना के शहद से स्नान करके पूजन करें। अगर तमाम हमारी माताएं बहनें अपने ऑफिस वगैरह जाती हैं तो अगर वो सब ये न कर पाएँ तो पहले दिन और आखिरी दिन इसको जरूर करें। बाकी मंगलवार के दिन आप व्रत करें और दान तो कर ही सकती हैं, दान करें। और ये जो मैं मंगल का टोटका बताई हूँ कि मसूर की दाल को लाल कपड़े में अपने तकिए के नीचे रात को रख लें और सुबह लाल बैल को गुड़ डाल के खिला दें। ये काफी मंगल शांति करता है, आप इसको कर सकती हैं, पूजा विधिवत नहीं कर सकती हैं तो। और बजरंग बली जी का पूजन जरूर करें। जैसे आप अपने पूजा स्थान में भगवान श्री बजरंग बली जी हैं, वहां पर दीप जला के मतलब चालीसा वगैरह पढ़ लें। अगर आप सुबह ये पूजा नहीं कर पाते यानी बजरंग बली जी का, तो आप रात्रि को यानी आप जब ऑफिस वगैरह से आए तब बजरंग बली जी का पूजा करें। लेकिन मंगल जी का पूजा सुबह ही की जाती है, यानी 10-11 बजे के अंदर ही की जाती है, तो आप नहीं कर पाए तो पहले दिन और उद्यापन के दिन करें। और जो बहन भाई हमारे कर सकते हैं वो जरूर करें ऐसी पूजा। और मंगल यंत्र होता है जो कि भोजपत्र पर, आप भोजपत्र लाके केसर हल्दी से एक कलम ले लें, जैसे अनार का जो लकड़ी होती है उससे भी आप डुबा के, और अगर आपको ये सब चीजें नहीं मिलती हैं तो आप भोजपत्र में लाल पेन से भी या स्केच वगैरह से भी इस यंत्र को लिख लें और सिद्ध कर लें, यानी इनका थोड़ा धूप दीप दिखा के पूजा होता है। उसके बाद तांबे के यंत्र में इसको डाल लें, यानी कि जो यंत्र है जो ये भगवान जी का, इसको डाल लें और डाल के उसको लाल धागे में मंगलवार के दिन पहले दिन जब आप व्रत को धारण करें उसी दिन इसको पहन लें जो लोग मंगले हैं, और इसको हमेशा पहने रहें। कभी भी सूतक पातक अगर घर में है तब भी आप इसको हमेशा पहने रहें। अगर आप दूसरे के यहाँ जाते हैं सूतक पातक में तो इस यंत्र को उतार दें, या आप कभी गलती से चले गए हैं इस ताबीज को पहन के तो आप वापस घर में आए तो गंगा जल और गाय के दूध से थोड़ा सा, जो मैं कुश घास बताती हूँ ये काफ़ी पवित्र माना जाता है, कुश घास से उसमें छिड़काव करके धो के और उसका धागा जो है बदल के पुनः आप इस यंत्र को धारण कर सकते हैं। ये मंगल यंत्र है, हम भी मंगले हैं, हम भी इस यंत्र को पहने हैं। आप इस यंत्र को जरूर पहने। वैसे तो कुल पुरोहित ही इस यंत्र को बना के देते हैं भोजपत्र पर अष्टगंध से, यानी अष्ट स्याही से लिख के देते हैं। तो अगर आपके कुल पुरोहित हों तो उनसे बताएं कि इस यंत्र को लिख के और इसको सिद्ध करके दें। आप एक तांबे का ताबीज ले जाएं, अपने कुल पुरोहित को दे दें कि इसमें आप बना के और इस यंत्र को सिद्ध करके और भगवान मंगल से प्रार्थना करके कि यंत्र हमारी सुरक्षा करे, हमारी सभी मनोकामना पूरी करे। तो जैसा विधि मैं बताई हूँ कि अपने घर में सूतक पातक हो तो नहीं माना जाता, फिर भी सूतक पातक के बाद उसी तरह से शुद्धिकरण कर लें, गाय के दूध से और गंगा जल से, कुश घास से छिड़क के और धागे को बदल दें, पुनः नया धागा लगा के पहन लें। तो मैं आपको विधिवत मंगल जी का पूजन, व्रत, दान विधि बताई हूँ। आशा है कि आप इसको करके अपने मंगल जी को प्रसन्न करेंगे। आगे जो भी हमारे पास जानकारी है, आगे मैं आपको पूजा पाठ दान की विधि देती रहूँगी, बताती रहूँगी। तो आप बने रहिए हमारे साथ Asan Zindagi के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।